MIT App Inventor एक cloud-based free tool है जिसको यूज़ करके आप एंड्रॉयड के लिए सिंपल से कॉम्प्लिकेटेड apps और games बना सकते हैं। जैसे मैंने ये सिंपल सा एक गेम बनाया है जिसमें आपको बॉल को अपनी उंगली से फ्लिक करना है और ऑब्जेक्टिव है कि बॉल इस मूविंग ब्लू प्लेटफॉर्म को टच करे। App Inventor का user interface कुछ ऐसा दिखता है। ये फ्रंट एंड है जो हमने गेम बनाया है उसका, और ये जो है इसकी प्रोग्रामिंग है जो कि बिल्कुल स्क्रैच की तरह block based drag and drop programming है। ये एक मैंने App Inventor में ऐप बनाई है जिसको यूज़ करके आप डूडल कर सकते हैं। आपके पास ऑप्शंस हैं डिफरेंट पेन के कलर चूज़ करने के, पेन का साइज़ चूज़ करने का। जो इमेज डूडल करेंगे आप उसको सेव कर सकते हैं। यही नहीं, आप अपनी गैलरी से कोई भी इमेज लेकर उस पे एनोटेट कर सकते हैं। जैसे आप कोई साइंस का एक्सपेरिमेंट एनोटेट कर सकते हैं। इस ऐप में आप कैमरा कॉल करके सेल्फी खींच सकते हैं या फ़ोटो खींच सकते हैं और फिर उस फ़ोटो या सेल्फी को भी एनोटेट कर सकते हैं। इस वीडियो सीरीज़ में हम App Inventor की प्रोग्रामिंग सीखते हैं। तो App Inventor के लिए हम जाते हैं app inventor dot M I T dot E D U इस वेबसाइट पर, और इस वेबसाइट पर जाके अगर आप ये क्रिएट apps क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर लॉगिन करना पड़ेगा एक जीमेल के साथ। अगर आपके पास जीमेल नहीं है तो आपको ये क्रिएट अकाउंट क्लिक करके एक जीमेल आईडी क्रिएट करनी पड़ेगी। फिर इस टर्म्स ऑफ सर्विस में ये I accept का बटन दबाकर आपको ये welcome screen मिलेगा। कंटिन्यू दबाकर यहाँ पर आप ट्यूटोरियल देख सकते हैं। अभी मैं एक ब्लैंक प्रोजेक्ट स्टार्ट कर रहा हूँ। प्रोजेक्ट के नाम में स्पेस नहीं अलाउड है, तो बिना स्पेस के आप नाम लिखेंगे। तो उसके बाद हमारे को ये जो स्क्रीन है ये मिलता है। हम डिफ़ॉल्ट पर डिज़ाइनर स्क्रीन पर आते हैं। दूसरा जो की स्क्रीन है वो ब्लॉक्स का है, जहाँ प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स हमें मिलते हैं। तो जो डिज़ाइनर स्क्रीन है वहाँ पर हमको user interface नज़र आता है, यानी कि हमारा जो, जो भी हम ऐप या गेम डिज़ाइन कर रहे हैं वो एंड्रॉयड के डिवाइस पर कैसी दिखेगी। और यहाँ पर हम एडजस्ट कर सकते हैं कि हमारे को फ़ोन चाहिए कि टैबलेट चाहिए कि कोई मॉनिटर चाहिए।
और उसके हिसाब से हमारा जो यूआई है उसकी डायमेंशंस बदल जाएंगी। तो मैं अभी यहाँ पर फ़ोन ही सिलेक्ट कर रहा हूँ और यहाँ पर हमारे को जो ये लेफ़्ट का सेक्शन है इसको पैलेट कहते हैं और यहाँ पर हमारे पास बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं। तो जैसे user interface में हमारे पास बटन है, चेक बॉक्स है, इमेज है, लेबल है, या अगर मैं यहाँ लेआउट में देखूँ तो हमारे पास हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट है, हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल अरेंजमेंट है। इन सबको हम जैसे प्रोजेक्ट्स बनाएंगे हम उन इनको समझेंगे। अभी हम केवल एक ओवरव्यू ले रहे हैं। तो मीडिया में हमारे पास ये सारे कंपोनेंट्स हैं, camcorder, camera, speech recogniser, text to speech, video player, इस तरीके का। और ऐसे ही बहुत कुछ और भी है हमारे पास, ड्राइंग एंड एनिमेशन है, मैप्स हैं, जितने भी आपके टैबलेट या फ़ोन पर जितने सेंसर्स लगे हैं हम उनको यूज़ करके apps डिज़ाइन कर सकते हैं। और इसी तरीके से हमारे पास और भी कई सारे कंपोनेंट्स हैं। हम कोई स्पेसिफिक कंपोनेंट अगर ढूंढ रहे हैं तो हम यहाँ पर उसके लिए सर्च भी कर सकते हैं। जैसे अगर मुझे बटन ढूंढना है तो मुझे ये बटन का लिंक मिल जाता है। इसी तरीके से अगर मैं कोई भी ड्रॉर, इनको ड्रॉर कहते हैं क्योंकि बिल्कुल वैसे जैसे आप एक ड्रॉर खोलते हो तो उसके अंदर आपको चीज़ें नज़र आती हैं, तो ये जो भी आप ड्रॉर खोलोगे उसके अंदर आपको उसके कंपोनेंट्स दिखाई देंगे। इसके बाद हमारे पास यहाँ व्यूअर है जो मैंने आपको पहले दिखा समझाया। फिर हमारे पास जो भी हम कंपोनेंट सिलेक्ट करेंगे वो यहाँ पर आ जाएगा। जैसे इस वक्त हमारे पास ये स्क्रीन वन नाम का कंपोनेंट है, क्योंकि अगर आप मल्टीपल स्क्रीन्स की कोई ऐप डिज़ाइन करते हैं तो ये स्क्रीन वन होगा और उसके बाद आप ऐड स्क्रीन करके नए नए स्क्रीन्स ऐड कर सकते हैं। तो जो भी कंपोनेंट आपके पास है उस कंपोनेंट की प्रॉपर्टीज़ यहाँ आ जाती हैं। जैसे स्क्रीन में हमारे को अलाइनमेंट की प्रॉपर्टी मिल रही है, प्राइमरी कलर की मिल रही है, स्क्रीन ओरिएंटेशन की मिल रही है। तो अगर हम अपने हम कुछ गेम या ऐप बना रहे थे जिसमें हमारे को बटन चाहिए था, तो हम यहाँ पर user interface में जाके बटन को लेफ़्ट माउस को क्लिक करके, क्लिक रखते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप करके उसको हम अपने इंटरफेस में ड्रॉप करते हैं। तो हमारे को यहाँ पर ये जो कंपोनेंट्स लिस्ट थी उसमें ये इंडेंटेड मिल गया है। इंडेंटेड मतलब ये ट्री स्ट्रक्चर है, ये पेरेंट है, स्क्रीन वन पेरेंट है और बटन वन जो है वो स्क्रीन वन कंपोनेंट का चाइल्ड है। तो अगर मैं इसको माइनस दबाऊंगा तो केवल पेरेंट नज़र आएगा, उसके जो चाइल्ड कंपोनेंट्स हैं वो नज़र नहीं आएंगे। उनको देखने के लिए हम ये प्लस का बटन दबाते हैं। उसके बाद अगर मैं बटन वन को दबाता हूँ तो जो भी कंपोनेंट मैं यहाँ सिलेक्ट करूँगा जो हाईलाइट हो गया है, हमें उस कंपोनेंट की यहाँ पर प्रॉपर्टी नज़र आ रही हैं कि जैसे हमारे को यहाँ पर ये अगर बटन जो था इसका कलर चेंज करना था, तो अगर मैं यहाँ जाके ब्लू करता हूँ तो ये हमारा जो बटन था इसका कलर ब्लू हो गया। और उसका अगर मैं फॉन्ट साइज़ बदलता हूँ तो उसके अंदर का जो टेक्स्ट था उसका फॉन्ट साइज़ जो है वो चेंज हो गया। और इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर जाके टेक्स्ट का कलर बदलना चाहता हूँ तो मैं अगर यहाँ वाइट करता हूँ तो ये हमारे बटन का टेक्स्ट का कलर बदल गया। और हम यहाँ पर क्या चाहते हैं, मान लिया जाए ये था कैंसिल का बटन, तो हम यहाँ पर टेक्स्ट में जाके यहाँ टाइप कर देते हैं कैंसिल। इस बटन की हम हाइट और विड्थ जो है ये भी हम कंट्रोल कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे कहते हैं कि हाइट जो है वो पिक्सल्स में हम डिफाइन कर रहे हैं, तो मान लिया जाए मैं कह रहा हूँ कि हाइट इज़ 50 पिक्सल्स, तो ये बटन की हाइट चेंज हो गई। और अगर मैं विड्थ कह रहा हूँ, मान लिया जाए fill parent which means the entire जो हमें यहाँ नज़र आ रहा है, तो मैं ओके करता हूँ तो मुझे एक बटन मिल गया जो ऑल द वे स्ट्रेच कर रहा था। और अगर बटन की शेप बदलना चाहता हूँ तो मैं यहाँ जाके कहूँगा तो मुझे राउंडेड बटन मिल जाएगा या रेक्टेंगुलर बटन मिल जाएगा या ओवल बटन मिल जाएगा, इस तरीके से। तो जो भी कंपोनेंट है उसकी प्रॉपर्टीज़ हमें यहाँ मिलती हैं। हम अभी डिज़ाइनर सेक्शन में थे और अब अगर हम ब्लॉक्स को दबाते हैं तो हमारे को जितने प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स जो थे, जिस किस्म के हमने प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स स्क्रैच में भी देखे थे, ये कंडीशनल स्टेटमेंट्स हैं, ये बुलियन कंडीशंस हैं, कोई मैथ के ऑपरेटर्स हैं, टेक्स्ट है और इस तरीके से वेरिएबल्स हैं, प्रोसीजर्स हैं, कलर्स हैं, ये सब हमारे को ब्लॉक्स के अंडर यहाँ मिलते हैं। और फिर जो भी कंपोनेंट्स हैं उन कंपोनेंट्स के स्पेसिफिक प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स क्या हैं, वो जब हम कोई भी कंपोनेंट सिलेक्ट करते हैं तो वो हमारे को यहाँ पर नज़र आते हैं। जैसे मैंने अगर स्क्रीन वन का कंपोनेंट सिलेक्ट किया तो स्क्रीन वन से रिलेटेड प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स जो हैं वो सब पॉप आउट हो गए हैं। और अगर मैं उनमें से किसी में भी क्लिक करूँगा तो वो अब हमारे व्यूअर में आ गए हैं और हम यहाँ पर उनको प्रोग्राम कर सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ बटन वन को सिलेक्ट कर रहा हूँ तो बटन वन से रिलेटेड जितने प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स हैं वो यहाँ पर सब आ गए हैं और हम उनको, जैसे अगर मैंने कहा when button one is clicked do something, तो ये हमारे को स्टेटमेंट मिल गया। और अब हम इसमें और प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स ऐड करके उस बटन को प्रोग्राम कर सकते हैं। अगर हम कुछ चीज़ डिलीट करना चाहते हैं तो हम उसको लेफ़्ट माउस क्लिक रखते हुए ड्रैग करते हुए इस ट्रैश कैन में ले जाएंगे, तो यहाँ जाके हम उसको डिलीट कर सकते हैं। तो अगर मैं बटन वन में फिर से जाके सिलेक्ट कर रहा हूँ, हम यहाँ पर कंडीशन कह रहे हैं कि when button one is clicked do, हम कंडीशन यहाँ अटैच कर रहे हैं। और अटैच करने का तरीका यह है कि जब हम इसको ड्रैग कर रहे हैं तो जो ये आ, हमारा ब्लॉक है इसकी लाइन जो है वो जब येलो हो रही है दैट मीन्स कि ये अब आपस में स्नैप कर जाएंगे। तो इस तरीके से ये स्नैप कर गए। और हम कह रहे हैं कि जब हम बटन को क्लिक करेंगे तो हम चाहते हैं कि मान लिया जाए उसका बैकग्राउंड कलर बदले, तो हम फिर यहाँ पर कलर्स में जाके हम मान लो रेड ले लेते हैं।
तो हमने अभी एक छोटा सा प्रोग्राम लिख दिया है कि when button one is clicked set the background colour to red. Next जो मेन चीज़ है समझने वाली वो है कि हम जो भी हम ऐप या गेम डिज़ाइन कर रहे हैं App Inventor में, उसको हम अब देख कैसे सकते हैं कि वो हमारे फ़ोन या टैबलेट में कैसा दिखाई देगा। तो उसके लिए हम कनेक्ट कर सकते हैं App Inventor को और हमारे पास तीन ऑप्शंस होते हैं। या तो हम एक एआई कंपेनियन ऐप है एम I T inventor की, जो कि अगर आपके पास कोई भी एंड्रॉयड डिवाइस है तो आप प्ले स्टोर में जाके ये ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। और मैं अभी आपको समझाऊंगा कि ऐप कैसे डाउनलोड करके कनेक्ट कैसे करते हैं। या आपके पास आप M I T app inventor में एक बिल्ट इन एमुलेटर है, आपको ये एमुलेटर पहले इंस्टॉल करना पड़ेगा और इंस्टॉल करने के बाद आप जो भी प्रोग्राम लिखेंगे आप उसको अपने एमुलेटर में ट्राई कर सकते हैं। तो इवन अगर आपके पास कोई एंड्रॉयड का डिवाइस अवेलेबल नहीं है तो आप M I T app inventor के एमुलेटर को यूज़ करके वहाँ टेस्ट कर सकते हैं। जो ये ए आई ऐप है ये कनेक्ट होती है App Inventor से वाईफाई पर। अगर आप अपने एंड्रॉयड डिवाइस को App Inventor के साथ यूएसबी केबल से कनेक्ट करना चाहते हैं तो वो भी ऑप्शन अवेलेबल है। App Inventor का जो होम पेज है app inventor dot M I T dot E D U, इसमें अगर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे ये गेट स्टार्टेड का एक सेक्शन है। तो यहाँ पर आपको जो सेटअप इंस्ट्रक्शंस हैं वो सारी इंस्ट्रक्शंस मिलती हैं। तो ये जो हमने अभी तीन ऑप्शंस कही वो यहाँ पर हैं कि आप ऐप यूज़ करके वाईफाई पर आप, तो आपका जो जो पीसी या लैपटॉप है वो और आपका जो डिवाइस है एंड्रॉयड डिवाइस है वो सेम वाईफाई पे होने चाहिए और तब जो है आप रियल टाइम में जो भी प्रोग्राम करेंगे App Inventor पर वो आप देख सकते हैं कि आपके डिवाइस पर कैसा दिखाई देगा। फिर एक ऑप्शन आपके पास है कि आप एमुलेटर जो है उसको डाउनलोड करके इंस्टॉल करके एमुलेटर पर भी देख सकते हैं या आप यूएसबी केबल से कनेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर ये जो चौथी ऑप्शन दे रहे हैं वो तभी वैलिड है अगर आपके पास क्रोमबुक है। सो, सबसे पहले हम एआई ऐप जो है वो उसको यूज़ करके देखते हैं। तो एआई ऐप इंस्टॉल करने के दो तरीके हैं आपके पास, या तो आप प्ले स्टोर पे जा सकते हैं या फिर आप यहाँ से एपीके फ़ाइल डाउनलोड करके एपीके फ़ाइल अपने फ़ोन पर ट्रांसफ़र करके ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो हम प्ले स्टोर का मेथड देखते हैं।
MIT की ऐप इंस्टॉल करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएंगे और प्ले स्टोर पे आप सर्च कर सकते हैं M I T A I two companion, A I app inventor version two companion. तो ये जो M I T A I two companion है ये मैं ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका हूँ। तो जब आप इंस्टॉल कर लेंगे तो आप इस तरीके से इस ऐप को खोलेंगे और आपको ये प्रॉम्प्ट मिलेगा कि जो, अ, सिक्स कैरेक्टर कोड है वो एंटर करो कनेक्ट करने के लिए। तो अब मैं वापस M I T app inventor की ऐप में कनेक्ट में जाके ए आई कंपेनियन को सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो मुझे ये क्यू आर कोड मिल रहा है। मैं या तो ये जो कोड है W O K T L R इसको मैं एंटर कर सकता हूँ या मैं इस क्यू आर कोड को स्कैन कर सकता हूँ। तो अभी मैं ये कोड एंटर कर रहा हूँ W O K T L R connect with code. ये प्रोग्रेस बार है कनेक्शन की। अब ये कनेक्ट हो गया और जो हमारा यहाँ पर जो अगर मैं यहाँ डिज़ाइनर में जाता हूँ तो जो हमारा यूआई था वही यूआई एग्जैक्टली हमारे को यहाँ नज़र आ रहा है अपने, अ, फ़ोन पर, एक सिंपल सा बटन। और इसके प्रोग्रामिंग में हमने लिखा है कि if this button is clicked turn the colour to red. तो अगर मैं ये बटन को अब क्लिक कर रहा हूँ तो ये बटन का कलर रेड हो गया। आई होप इस वीडियो से आपको एक सेंस मिला कि M I T app inventor के user interface का। हम जैसे जैसे सिंपल से कॉम्प्लेक्स apps और games डिज़ाइन करेंगे वैसे वैसे हम App Inventor के और जो फीचर्स हैं उनको भी समझेंगे। नेक्स्ट टाइम जब हम कुछ सिंपल सा प्रोग्राम बनाएंगे तो हम कनेक्ट करने के जो और तरीके हैं एम्यूलेटर और यूएसबी उनको समझेंगे।